आपने अक्सर लोगों को कहते सुना होगा कि ज्यादा मीठा ना खाओ वरना diabetes हो जाएगा, या मिठाई ना खाओ इससे diabetes हो जाएगा। क्या सच में मीठा खाने से diabetes होता है? चलिए जानते हैं लखनऊ के डॉक्टरों से कि आखिर इस बात में कितनी हकीकत है और एक दिन में कितनी मिठाई खाई जा सकती है। और वो ये क्या मीठा खाने से diabetes होता है? लोग कहते हैं मीठा ना खाओ भाई तुमको diabetes हो जाएगा।
देखिए, मीठा खाने से diabetes नहीं होता कभी भी। अगर मीठा खाने से diabetes होता तो शायद ये सिर्फ उन लोगों के बीच में बहुत अधिक होता जो सिर्फ मीठा खाते हैं, और उन लोगों को बिल्कुल नहीं होता जो कि मीठा नहीं खाते, पर ऐसा नहीं है। diabetes मीठा खाने से नहीं होता, लेकिन diabetes किसी भी वजह से अगर हम अपने पैनक्रियाज के लिए चैलेंज लगा प्रस्तुत करेंगे, अपने पैनक्रियाज के लिए चुनौती प्रस्तुत करेंगे और उस चुनौती को वो नहीं झेल पा रहा, तो हमें diabetes हो जाएगी। अब अगर हम मिठाई इतनी अधिक खाएँ कि उस बढ़े हुए ग्लूकोज को हमारा पैनक्रियाज हैंडल ना कर पाए तो जब निश्चित रूप से हो सकता है। अब यहाँ पे इसका दूसरा पक्ष भी है, जो लोग जेनेटिकली diabetes होने के लिए अनुकूल नहीं होते उन लोगों के लिए स्ट्रेस भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जितना भी ग्लूकोज बढ़ा स्ट्रेस से उसने हैंडल कर लिया, जितना है जितनी मिठाई खाई हैंडल हो गई। मोटे होते हैं फिर भी diabetes नहीं होती, क्योंकि जब हम ये बात लोगों से कहते हैं तो तमाम सारे लोग कहते हैं साहब हमारे फलाने रिश्तेदार है, हमारा फलाना मित्र वो तो बहुत मोटा है, सौ किलो का है, पर उसको तो diabetes नहीं है, तो हम तो साठ ही किलो के हैं तब भी हमें diabetes हो रही है। तो ये पर्सन टू पर्सन उसके जेनेटिक अनुकूलन पे, जो उसके जेनेटिक मेकअप पे डिपेंड करता है कि कौन सा व्यक्ति diabetes होने के लिए ज़्यादा अनुकूल है। और साथ में एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं। एनवायरमेंटल फैक्टर्स यही हैं जिनके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, lack of exercise, more stress और फूड हैबिट्स, रात में देर तक जगना, रात में लोगों को नींद ना आना और तमाम सारी तरीके की चीज़ें, जैसे कार्य क्षेत्र में या अपने वर्क प्लेस पे कुछ झगड़ा हो जाना, स्ट्रेस हो जाना, परिवार पारिवारिक झगड़े, ये सब चीज़ें हमारे स्ट्रेस लेवल को बढ़ाती रहती हैं। और मिठाई खाने भर से diabetes नहीं होती। अगर आप मिठाई लिमिटेड अमाउंट में खा रहे हैं, माने कि आप अगर एक पीस रोज़ाना खाते हैं तो उससे diabetes नहीं होने वाली है, दो भी खाएंगे तो नहीं होने वाली है। लेकिन अगर आप मिठाई खाएं और अनियमित खाएं, अनियंत्रित खाएं, तो फिर शायद हो सकता है कि आपका ग्लूकोज चैलेंज हमारा पेनक्रियाज एक्सेप्ट ना कर पाए।
जी, हम कैसे पहचाने कि मुझे diabetes है? पहला लक्षण क्या है सर?
देखिए, ये यही सबसे बड़ा चैलेंज है कि diabetes में 80% मरीजों के अंदर कोई लक्षण नहीं होता। तो अगर हम लक्षण की बात करें तो कोई घाव ना भरना diabetes का बहुत बड़ा लक्षण है। बार बार घाव का हो जाना एक ही जगह पे, या बार बार कोई इन्फेक्शन का होते रहना, शरीर में कोई भी इन्फेक्शन हो सकता है, किसी भी भाग से संबंधित हो सकता है, आसानी से उस इन्फेक्शन का ठीक ना होना, या ऐसी इसके अलावा बार बार पेशाब जाना भी diabetes का लक्षण होता है। प्यास अधिक लगना, कोई व्यक्ति अगर बहुत अधिक उसने वेट गेन कर लिया है फिर भी उसे बहुत अधिक भूख लग रही है, इस चीज़ को हम दूसरे कई तरीक़ों से रोक सकते हैं। म्यूज़िक एक तरीका है स्ट्रेस मुक्त रहने का, लेकिन स्ट्रेस से बचने का एक और दूसरा तरीका है और वो है एक्सरसाइज करना। एक्सरसाइज करने से हम बहुत सारे उस एक्स्ट्रा ग्लूकोज को जो कि स्ट्रेस हार्मोन की वजह से बन रहा है, आ रहा है, उसको हम नेगेट कर देते हैं, उसको हम इस्तेमाल कर लेते हैं। आपने एक्सरसाइज करी तो ग्लूकोज इस्तेमाल हो गया, इस्तेमाल हो गया तो फिर वो जो है आपका जो जितना बचा रह गया वो आपका बीटा सेल आराम से हैंडल कर लेगा, तो उससे लोगों की diabetes पोस्टपोन हो जाती है।
लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, Local18.